लेटेस्ट कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट कबरे सबसे पहले सुना होगा साप एक रेंगने वाला प्राणी है सामपों की कई प्रजातियां जमीन पर रहती है और कुछ पानी में रहती है दुनिया में सामपों की सेकडों प्रजातियां पाई जाती है जिनमें कुछ जहरीली होती है जिनके काटने से इंसान की विद्युत एक हो सकती है औ इसका नाम इसके आकार से पड़ा है यह साप पहली बार ब्राजील में देखा गया था जब कुछ इंजीनियर मिडीरा नदी के उपर पुल बना रहे थे जीव वेग्यानिकों को मानना है यह साप विनाशकारी नहीं है और यह की प्रकार कहानी नहीं पहुंचाता है हाला कि इस आपकी प्रजाती विलुप्त होने की कगार में इसलिए इस तरह के जानवर दुनिया में बहुत कम दिखाई दे रहे हैं अभी इस आपको इंगलेंड की नाशनल म्यूजियम में रखा गया है और इस सापको जीव वेग्यानिक अच्छी तरह से देख भाल कर रहे ह कर्सक्रा प्रड़ा झाल